नश्कार बच्चो और आज बच्चो हम सभी अपने AP के लास्ट पड़ाओ पर आ गए हैं और आज मैं आपको AP के सारे कुश्चन्स खतम करा के NCIT का 5th चैप्टर पूरी तरीके से खतम करा दूँगा और अगर हमारे पर टाइम बचा तो प्यारे बच्चो मैं आपको 7th चैप्टर भी आज साइद शुरू करा दूँगा तो आईए शुरू करते हैं 5th चैप्टर हाँ जी बच्चो तो 5th चैप्टर में मैंने आपको शुरू के 9 कोश्चन्स करवा दिये थे ठीक हैं और आज और आज प्यारे बच्चो मैं आपको कुछ नए कोश्चन्स करवाने जा रहा हूं जिसमें सबसे पहले मैं आपको बच्चो करवाऊंगा कोश्चन नंबर 12 कोश्चन नंबर 12 बच्चो लिखा है find the sum of first 40 positive integer divide by 6 देखो बच्चो अब चाहे divide by 6 बोल दे चाहे divide by 8 बोल दे divide by 10 बोल दे divide by कोई सा भी नंबर कोई सा भी नंबर को भी divisional बोल दे इस टाइप का sum अगर निकालना हो तो सबसे पहले let the ap is आप ap let करेंगे कि बच्चो जब 6 का divisional बोला है तो 6 से सुरू करेंगे 6 12 18 dot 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 last term अब last term क्या होगा तो प्यारे बच्चो इसने बोला है 6 का divisional जो हमें लेना है वो कहां तक लेना है 40 term तक कहां तक 40 term तक तो बच्चो 40 term अगर वो बोल रहा है तो अपने आप में औरस्टूड है कि N क्या हो गया होगा 40 और बच्चो जब N 40 हो गया होगा तो last term क्या होगा 40 multiply मैं 6 क्यों होगा बच्चो multiply मैं 6 क्योंकि प्यारे बच्चो जितने का divisional बोला उसी का तो multiple होगा, क्योंकि divisual तभी हो सकता है, जब वो उसका multiple हो, तो अगर 40 का multiple बोल रहा है, अगर 40 terms तक बोल रहा है, तो 40 से कर दो, 60 बोल रहा है, 60 कर दो, 55 बोल रहा है, 55 कर दो, तो जितने number का term बोल रहा है, उतने से multiply कर दो, तो answer आजाएगा आपका 240, यानि last time क्या आगे भाई आपकी, 240, तो बस आपको निकालना है sum, तो sum निकालने के लिए, सबसे पहले a आपके पास 6, जितने का divisual है, वही क्या होता है, d होता है, 6, n आपको 40 दे ही रखा है, an आपने निकाली लिया 240, अब आपको क्या चाहिए बच्चो, sn, n आपन 2, a प्लस में an, n 40 दिया हुआ है, a 6 है, ये 240 है, तो बस इसको cancel करेंगे 20, multiply में 246, 0, 12, और ये 9, और ये 4, तो answer कितना आगया, 4920, ठीक है बच्चो, तो अगर ये 8 का divisual होता, तो भी ऐसे ही करते, 15 का divisual होता, तो भी ऐसे ही करते, ठीक है बच्चो, चलिए, question number 13, देखिए, same question है बच्चो, same question, डिट्टो, पता क्या बोला है, बस आप divisual की जगा, अपकी बार क्या यूज क्या है, multiple, divisual की जगा क्या यूज क्या है, multiple, क्या multiple यूज क्या है, कि बच्चो, AP बनाओ, AP बनाओ, 8 के 15 multiple का, 8 के कितने multiple का, 15 multiple का, तो 8, 16, 24, dot, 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 हाँ भी, लास्ट रम बे क्या आएगा, तो कहरा है, 8 का कितने multiple तक, 15 multiple तक, तो 15 multiple में तो 120 आएगा, तो कहरा है, इसका sum निकालो, ठीक है जी, तो A कितना है, 8, D की जुरूत नहीं हमें, N अभी बताई दिया 15, क्यों, क्योंकि 15 के multiple तक निकालना है, और लास्ट रम हमारा क्या आगया, 120, now, अब आपको पताईए, S, N क्या निकालेगा, N upon 2, A plus में A N, N, 15 upon 2, 8 plus में 120, तो 15 बताईए, 120 और 128, cancel out 64, तो 15 जोक 60 का 0, 6, 90 और 96, आंसर 960, ठीक है, उतारो, note करो, आंसर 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 अर्वाश ठीक है चलो आप देखेंगे जरा कोश्चन नंबर कौन सा हां जी बच्छो तो यह अपने नोट कर लिया होगा अब हम करते हैं कोश्चन नंबर कोश्चन नंबर 14 कोश्चन नंबर 14 में बोला है देखो कितना असान कोश्चन है कोश्चन नंबर 14 आपसे बोला है कि बच्छो एक AP बनानी है और टर्म्स की AP बनानी है और टर्म्स की 0 से 50 के बीच में let the AP between 0 to 50 of odd numbers of odd numbers हिंदी वाले क्या लिखेंगे माना 0 से 50 के बीच विसम संख्या का AP विसम संख्या का AP ठीक है विसम संख्या का AP तो बच्छो 0 से 50 के बीच में odd number का AP क्या बनेगा 1 क्योंकि 0 के बाद अगला number odd कौन सा है 1 फिर 3 फिर 5 50 से पहले कौन आता है 49 तो चलिए अब हमें पहले अब तक मैंने जो दो कोशन करवा है उसमें N दिया हुआ था अब कहरें इसका सम निकालो लेकिन बच्छो सम निकालने से पहले ये बताओ कि आपके पास N दिया हुआ है नहीं दिया हुआ है तो पहले आपको N निकालना पड़ेगा तो N कैसे निकालते है A प्लस में N-1 D तो A N कितना है? 49 A कितना है? 1 N-1 N-1 बोले तो हाँ जी N तो पता ही नहीं है और D D कितना 2 प्लस का 1 बच्छो इदर आखे है माइनस का N-1 2 49 में से 1 गया कितना आगया? 48 2 यहां मंटिपलाई कर रहा है इदर आखे डिवाइड 2 से कैंसल आउट होगे 24 माइनस 1 इदर आखे प्लस का 1 तो N N कितना आगया बच्छो? 25 N कितना आगया? 25 ठीक है? तो N आगय 25 N आगय 25 ठीक है बच्छो? और अब क्या करेंगे? Now S N निकालेंगे तो S N कितना होगा? N अपॉन में 2 A प्लस में A N N कितना है? 25 अपॉन 2 A कितना है? 1 A कितना है? 49 तो बस यह आगया 50 2 से कैंसे लाओ 25 25 इन 2 में 25 6 25 तो इस तरीके से बच्छों हमें Sum निकालना था जो हमने निकाल दिया फटा फट करेंगे अगला कोशन करवाता हूँ कितना है से करेंगे चलिए बच्चो आगे देखेंगे आगे देखेंगे 14 होगी हमारा इसके बाद बच्चो मैं और वाने जार हूं कोश्च नमब 11 कोश्च नमब आप वकब 15 कियो नहीं कर आ रहे हैं तो 15 से आपके कुरसे कट चुका है बहुत साल पहले ही इस साल नहीं बहुत साल पहले ही, ठीक है, कोश्चन नमबर 11 कराने से पहले, बच्चो पहले मैं आपको एक पहले basic concept बता रहा हूँ, वो ध्यान से सुनिएगा, बच्चो कोई भी AP, कोई भी AP, term से मिलकर बनती है, कोई भी AP, term से मिलकर बनती है, सभी बात है, और बच्चो, जैसा कि हमें पता है, कि जब हम लोग sum करना शुरू करते हैं, तो हम words यूज करते हैं क्या, sum of first term, sum of first five terms, sum of first ten terms, हिंदी में, प्रथम पद का योग, पहले पांच पदों का योग, और पहले दस पदों का योग, हाँ जी, तो sum of first term, अरे first term तो होता ही A1 है, इसको किस के साथ जोड़ोगे, किसी के साथ नहीं, तो जो A1 होगा बच्चो, वही आपका S1 होगा, वही आपका क्या होगा, S1, लेकिन अगर मैं लिखता हूँ sum of first five terms, तो इसका मतलब है S5, इसका मतलब है S5, लेकिन is never equal to A5, क्यों, क्योंकि बच्चो, S5 जो है न, वह पता है कौन है, A1, प्लस A2, प्लस A3, प्लस A4, प्लस A5, मतलब पहले 5 term का sum है ये, ये कौन है, पहले 5 term का sum है, ना कि खुद 5 term है, तो अगर आपसे कोई बोलता है 5th term, तब तो आप लिख सकते हैं A5, यानि पांचवाँ पद, पांचवाँ पद, अगर ये बोलता है तो आप लिख सकते हो ये, लेकिन अगर आपसे बोलता है 5 पद, तो आप ये लिख सकते हो, लेकिन अगर बोलता है sum of first five term तो आप तब ऐसे नहीं लिख सकते तब आप सिर्फ ये लिखोगे जिसका मतलब ये होता है अगर आता है sum of first ten terms तो मैंने क्या बताया S10 तो लिख सकते हो लेकिन ये कभी भी A10 के equal नहीं हो सकता क्योंकि A10 का मतलब particular tenth term A10 का मतलब particular tenth term लेकिन S10 का मतलब क्या है S10 का मतलब है 10 terms का sum 10 terms का sum मेरी बात समझ में आ रही है तो दोनों में बच्चों बहुत बड़ा फर्क है ठिक तो इस वज़े से हमने क्या देखा कि बच्चों हमने An का नाम दिया था Any term यानि कोई भी पद हिंदी में क्या बोला था इसे कोई भी पद मेरी बात को ध्यान से समझेंगे मैं कहना क्या चाहरा हूँ An का मतलब बताया था मैंने Any term कोई भी term कोई भी पद तो बच्चों कोई भी पद का मतलब क्या है कोई भी पद का मतलब है कि हम किसी भी टर्म को सम से भी निकाल सकते हैं और किसी भी टर्म को हम A, D और N से भी निकाल सकते हैं A, D और N से कैसे निकालना है? पीछे सिखा दिया है और सम से कैसे निकालना है? अब सीखेंगे तो बच्चो, A N को sum से कैसे निकालते है sn-n-1 ये फॉर्मूला होता है an बराबर sn-sn-1 ये फॉर्मूला होता है जिससे हम लोग किसी भी term को उनके sum से निकाल सकते हैं किसी भी term को उनके sum से निकाल सकते हैं जैसे अगर मुझे निकालना है a5 तो मैं क्या करूँगा A5 minus हैं जी क्या? बोलो 5 minus 1 मतलब A4 अगर बच्चो मेरे को निकालना है A8 तो इसका मतलब क्या है? कि S8 ओ हो हो गलत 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 बच्चो S5 minus S4 अगर मुझे निकालना है A8 तो यानि S8 minus S7 7 कहां से आ गया? N minus 1 से 8 minus 1 से अगर मुझे निकालना है A100 तो इसका मतलब S100 minus S99 मतलब बच्चो जो भी term आपको निकालनी हो जो भी term आपको निकालनी हो उसके sum के एक कम sum से minus कर दो अब ऐसा किया क्यों? proof कैसे करें? तो आईए मैं इसके थूरू proof कर देता हूँ क्योंकि छोड़ा छोटा है concept सम्में सेम लगेगा A5 निकालना है भई S5 का मतलब क्या है? sum of first five terms यानि A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 हा की ना? और minus S4 S4 का मतलब क्या है? sum of first four terms तो A1 plus A2 plus A3 plus A4 ठीक है? अब जड़ा इसको solve करो A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 minus अब देखो सब कुछ माइनस हो जाएगा? सब कुछ माइनस हो जाएगा की नहीं? तो देखो plus का A1 minus का A1 minus का A2 plus का A2 plus का A3 minus का A3 plus last में क्या बचा? A5 देखो answer निकल के आया की नहीं आया? आया ना? तो इससे यह पता चलता है बच्छो इससे यह पता चलता है कि sum से किसी भी sum से हम term कैसे निकाल सकते हैं? तो इस formula से ठीक है? note करो फिर numerical कराता हूँ जल्दी से note कीजिए numerical करेंगे फिर कर दोर्च करना बाता हूँ चलिए नोट कर लिया होगा अब करेंगे कोशन इसका कोशन बहुत प्यारा कोशन है बहुत ही प्यारा कोशन यह कोशन कर लिया तो अपने सब कर लिया ठीक है इसके बाद आज की ग्लास खतम एपी खतम ठीक है और नेक्ट क्लास में आपको नया चेप्टर सुरू करवाए जाएगा कोडिनेट जिमेटरी बड़ा प्यारा चेप्टर है ठीक है बहुत असान भी चेप्टर है करते चलिए तो कोशन नमर 11 पने जर डाल लेंगे और इंपोर्टेंट लिख लेंगे और बहुत अच्छा कोशन है लिखा हुआ है कि if the sum of first n terms कह रहा है as the given sum of n terms n पदो n पदो का योग हां जी बच्छो sn का formula आपको दिया हुआ है 4n minus n square उसने खुदी बोला है the sum of n terms का formula ये दिया हुआ है जरूरी नहीं है ये fix नहीं है ये change होता रहता बच्छो ये बात भी ध्यान रखना कि ये fix नहीं होता ये change होता रहता है समझ रहे हो ये जो formula है change होता रहता वो कोशन वाले की मरजियो कुछ भी देगा तो कह रहा है कि sum of n terms का formula आपको ये दे दिया अब कह रहा है what is the first term what is the first term तो बच्छो एक बात बताओ मैंने अभी थोड़ी दिर पहले क्या तिखाया है कि s1 जो होता है वो a1 के बराबर होता है सिर्फ यहीं एक ऐसा case है कि जब sum जो होता है वो a1 के क्या होता है बराबर होता है तो बच्छो आपको पता है क्या करना है क्या put करो n बराबर 1 put करो n बराबर 1 तो क्या बना s1 4 1 1 का square यहाँ जहाँ पर n है वहाँ वहाँ पर 1 रख दो तो 4 1 का square 1 और यह कट के कितना आजाएगा 3 तो याद रखना बच्चो अगर s1 की value 3 है तो इसका मतलब वो a1 भी है तो इसका मतलब वच्चो first term कितना है आपका 3 सिर्फ s1 ही a1 के बराबर होता है कहीं आप यह लिख दो s2 बराबर a2 तो यह बच्चो बराबर नहीं होता है सिर्फ यही एक ऐसा case है जो बराबर होता है तो sum of first term जो होता है वही first term होता है अगला कहा रहाब what is the sum of first two terms अब देखो ध्यान से सुनना क्या बोला what is the second में बोल रहा है what is the sum of first two terms तो बच्चो first two terms का sum क्या है तो sn बराबर 4n-n square तो first two terms का मतलब यह हुआ कि n की जगा पे 2 put कर दो n की जगा पे क्या put कर दो 2 put कर दो 4 to 8 2 का square 4 और यह 4 s2 तो sum of first two terms का sum कितना आ गया 4 कितना आ गया 4 लेकिन अब अब आगे पढ़ेंगे अब लिखा हुआ है what is the second term तो देखो बच्चो दोनों को में कितना फरक है मैंने क्या बताए था sum of first two terms is never equal to second term is never equal to second term मतलब पहले दो पदो का योग बराबर नहीं होता है दूसरे पद के क्यों? क्योंकि बच्चो इसका मतलब है s2 और इसका मतलब है a2 और s2 का वैसे क्या मतलब होता है a1 प्लस a2 तो बताओ क्या कभी a1 प्लस a2 a2 के बराबर हो सकता है जी नहीं हो सकता, तो इसलिए याद रखना, ये जो हम निकाल रहे है, Sn, यानि S2, इसका मतलब है sum of first two terms, और अब जो हमें निकालने के लिए बोला गया है, वो बोला गया है, third में, यानि इसी का third part, इसमें बोला गया है second term निकालो, क्या निकालो, second term, दूसरा पद निकालो, दूसरा पद, तो बच्छो दूसरा पद मतलब A2, तो मैंने आपको क्या सिखके है, बच्छो, A2 जो निकाला जाता है, वो sum से, A2, यानि कि कोई भी term, any term, any term जो निकाला जाता है, sum से, वो कैसे निकाला जाता है, SN minus, SN minus one, याद आया, तो देखो, ये A2 है, तो कैसे निकाल तो इसका मतला जो आपका A2 आया वो कितना आया वन तो A2 कितना आगे आपका वन इसी तरीके से बोल रही है ये आगे question में कि similarly find the third term, 10th term and nth term चलो भई नौ फॉर्थ में क्यारा third term निकाल के दिखाओ third term क्यारा third term निकालो ठीक है तीसरा पद तीसरा पद निकालो तो निकाल देंगे जी तीसरा पद मतलब A3 और A3 क्या होता है S3 minus S2 लेकिन अब समस्या क्या है समस्या ये है कि S3 की value तो हमरब है ही नी तो कोई बात नी भई अरे S3 हम निकाल देंगे कैसे निकालेंगे भई ये हमें sum का formula दिया हुआ है हमें sum का formula दिया हुआ है बस जहाँ जहां पर N है वहाँ वहाँ पर क्या रख देंगे 3 रख देंगे वहाँ वहाँ पर क्या रख देंगे 3 तो ये तो हो गया S3 का माइनस S2 S2 तो हमने पहले थी निकाल रखा है 4 तो बस 4 तिया 12 माइनस 3 तिया 9 माइनस 4 बारा 9 में से 4 9 और 4 13 माइनस का 1 तो बच्चो थर्ड टम कितना आ गया माइनस का 1 ठीक है नोट करो इसको फिर 10 टम वाला करवाता हूं ठीक है अच्छा अगला देखो अब क्या बोला उसने कि 10 टम निकालो क्या बोला है 10 टम ठीक है जी अब अगर मुझे उसने बोला है इसके 5 पार्ट में कि 10 टम निकालो कि 10 टम कि ड़स्वा पद कि तो दस्वा पद मतलब 8 और 8 तेन का मतलब होता है एस 10 माइनस 9 एस 10 माइनस 9 लेकिन बच्छो ना ही मेरे पार चयो है ना ही मेरे पार S9 की value है तो मैं क्या करूँगा कोई बात नहीं भाई मेरे बाद value नहीं है formula तो है बस 4 n की जगा पे पहले बार क्या रखूँगा 10 फिर minus n square मतलब 10 का square ये तो बच्चो 10 वाले में लगा लिया अब formula किसमें लगाँगा 9 वाले में तो 4 और n की जगा पे 9 फिर n square मतलब 9 का square तो क्या बन गया 40 minus 100 36 minus 81 तो ये 40 में से गया minus 60 minus 81 में से 36 गया तो कितना जाएगा बच्चो जल्दी बताओ कितना जाएगा 81 minus 36 11 में 5 7 में 3 के 4 यहनि क्या जाएगा ये minus का 45 तो A10 बराबर minus 60 minus minus plus का 45 तो A10 की value कितनी आगई minus का 15 A10 की value कितनी आगई बच्चो minus का 15 तो जल्दी से आप लोग मुझे A8 A13 और A7 7 क्या 7 ने A5 ये निकाल के दिखाएगे सभी बच्चे ये निकाल के दिखाओ A8, A13, A5 ये मुझे निकाल के send करो सभी बच्चे इस cancer निकालो और send करो मुझे चलिए मैं उमीद करता हूँ कि आपने इस cancer निकाल लिया होगा ठीक है अच्छा अब इसका एक last और रहे गया ये note कर ले न सभी ने वीडियो पॉस करके note कर लिया अगर हो इसे फटा फट ठीक है अब इसके अंदर एक आ रहा है अब इसके अंदर एक आ रहा है क्या sum of n terms निकालो वो सरी now nth term निकालो last क्या था च्छटा था साथ वह था nth term निकालो n वापद निकालो n वापद यानि कह रहा है an निकाल के दिखाओ क्या निकाल के दिखाओ an बचो an क्या होता है sn minus sn minus 1 यही होता है न अब मैंने बच्चो आपको क्या समझा है कि जैसी value निकालनी होगी वैसा ही हम put करेंगे अगर आपको a8 निकालना है तो s8 minus s7 मतलब क्या है कि जहाँ पर n होगा वहाँ 8 रखोगे जहाँ पर n होगा वहाँ पर 7 रखोगे यही है न तो बस समझ जाओ sn sn तो हमें पहले से दे रखा है 4n minus n square लेकिन अब की बार आपको क्या दिया हुआ है sn minus 1 क्या दिया हुआ है sn minus 1 sn minus 1 का मतलब क्या है कि जहाँ पर आपके पास n है जहाँ पर आपके पास n है उसकी जगा पर क्या रख दोगे आप n minus 1 रख दोगे जहाँ पर आपके पास n है वहाँ पर क्या रख दोगे n minus 1 समझ माई बात जैसे इस वाले case में जहाँ पर n था वहाँ 8 रख रहे थे और इस वाले case में जहाँ पर 7 था वहाँ 7 रख रहे थे तो इसी तरह जहाँ पर n है वाँ n रखो जहाँ n-1 है वाँ n-1 रखो अब open करो 4n-n square करो 4n-4 इसको open करो पहले a-b का whole square तो a square plus b square minus 2ab ठीक है 4n-4 minus का n square देखो अब minus अंदर जाएगा सबका sign change करेगा तो इसका भी sign change यह plus है तो minus कर देगा यह minus है तो plus कर देगा बताया न सबका sign change कर देगा a-n 4n-n square अंदर लेगे जाओ minus तो minus का 4n यह भी minus change करेगा minus minus plus फिर यह भी change करेगा minus minus फिर यह भी change करेगा minus minus अब जो कट्रा काटो plus का 4n minus का 4n minus का n square plus का n square तो आपके पास a-n की value क्या है 4 और 1 5 minus 2n यहनी बच्चो आपके पास जो a-n की value बनी वो कितनी बनी 5 minus 2n कितनी बनी 5 minus 2n तो प्यारे बच्चो इस तरीके से आपको solution निकालना है ठीक है इसी के साथ बच्चो आपका a-p का chapter पूरी तरीके से हो गया है खतम ठीक है और next class में बच्चो हम लोग क्या करेंगे एक मिनट से एक कुशन और रहे गया है जहां तक मुझे लगता है अच्छा हाँ 10 रहे गया है बच्चो 10 में भी ऐसे ही करना है चलो एक करा देता हूं मैं 10 का एक करा देता हूं कि पहले में 10 का एक करा देता हूं फिर आपका आपकी समस्य खतम जैसे 10 में कह रहा है एक a-p है और एक a-p के एक a-p का भई last term या any term निकालने का तरीका ये दिया हुआ है एक a-p का any term निकालने का तरीका ये दिया हुआ है कह रहा है find the sum of 15 term find the sum of 15 term तो ठीक है जी अगर मुझे 15 term का sum निकालना है ये देखो s-n का formula होता है क्या n upon में 2 ठीक है 2a plus n minus 1d और बच्चों अगर मुझे s-15 निकालना है तो n तो मुझे मिल गया 15 n तो मुझे मिल गया 15 तो s 15 बराबर 15 बटा 2 2a plus 15 में से एक गया 14d अब समस्य यह आती है कि ना मेरे पास a है ना मेरे पार d है मेरे पास an का formula है तो क्या किया जाएं इसको मानो first ना वही एनी term का formula यह दिया हुआ है यह किसका formula है एनी term का किसका एनी term का तो बस यहां पे put करो n बराबर 1 तो यह बन जाएगा a1 3 प्लस में 4 और 1 7 तो 3 प्लस 4 और यह आगे 7 तो बच्चों a1 की value क्या आगई 7 और जो a1 होता है वही a होता है अब निकालना है d तो d कैसे निकलता है a2 माइनस a1 नाओ फिर से बच्चों a1 वाले को उठाओ और put कर दो n की जगा पे कितना 2 तो जहां पर n है बच्चों उसकी जगा पे क्या रग दोगे आप 2 तो 3 प्लस में 4 दुनी 8 और यह 11 तो a2 की value कितनी आगे 11 नाओ अब d निक चार तो बच्चों d की value कितनी आ गई चार नाओ पुट a and d in equation फर्स्ट यहनि a की value और d की value किसमें रख दोगे equation फर्स्ट में तो मुझे s15 निकालना है लो जी भाई आ गया 2 a की value कितनी है 7 डी की value कितनी है 4 तो s15 15 upon 2 14 और 14 फोर्जा कितना होता है 56 तो 15 बटा दो गुने में 70 कट गया 35 तो 15 गुना 35 कितना होता बच्चों 15 बंजे 75 का 5 रह गया 7 पंदती पंतालिस अथ बावन तो यानि 525 कितना आ गया बच्चों 525 यह आपका आ गया sum यह आपका क्या आ गया sum तो बच्चों an का आ 10th का 1st part है यह मैं लिख देता हूं 10th का 1st part 10th का 1st part second part आपको खुद करना है समझ में आई बात कैसे करना है यह जो भी आपको term देरिखा वो any term है और उसमें आपको value put करके a1 और a2 निकालना है फिर a1 a2 से आप d निकाल लेंगे और value put कर देंगे इसमें और आपका answer आ गया जरूर नहीं है 15 term का कोई और term भी हो सकती है 20 आजाए तब भी 80 करना है 50 आजाए तब भी 80 करना बस n की जगा पे value change करते चलो ठीक है बच्छो तो चलिए इसी के साथ आपके ap हो गई है खतम next class में हम लोग coordinate geometry शुरू करेंगे और यह पूरी तरीके से खतम कराए जाएगा ठ झालै